नवजात शिशु को पहली बार नहलाते टाइम आपको कुछ जरूरी सावधानियां रखने की जरूरत होती है, लेकिन जब आप पहली बार मां बने होते हैं तो आपको ये बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता कि हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे हम बच्चों को पकड़ना ही सीख पाते हैं। तो जब आती है बात नहलाने की तो हम काफी ज्यादा डर जाते हैं और हम किसी ऐसे पर्सन को बोलते हैं नहलाने को जो या तो हमसे बड़ा हो या फिर दाई हो या फिर मालिश करने वाली हो, जिसमें जिसको भी आप बड़ा समझते हो उससे आप बोलते हैं कि आप बच्चे को नहला दीजिए ताकि ये टास्क आपको ना करना पड़े, क्योंकि ये टास्क बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। मुझे भी बहुत मुश्किल आती थी जब मैं अपने बच्चे को नहलाती थी। तो कुछ बातों का ध्यान हमें नहलाते टाइम बच्चों को रखना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं ऐसे ऐसे पॉइंट्स आपको बताऊंगी जिससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। उन बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप बच्चों को आसानी से नहला सकते हैं और वो सभी जरूरी जो चीजें हैं बच्चों के लिए वो सारी चीजें बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं जिससे आपका बच्चा नहलाने के बाद बीमार नहीं पड़े। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हर नई माँ के माइंड में ये सबसे पहले आता है कि बच्चे को कब से नहलाना स्टार्ट करना चाहिए। तो डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन में हमें बताया गया है कि बच्चे को 24 घंटे के बाद आप नहला सकते हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल है, क्योंकि जब बच्चा गर्भ से निकला हुआ होता है उसको बाहर के जो इन्वायरमेंट है उसमें काफी ज्यादा ठंड लगती है और उसकी जो स्किन होती है एक झिल्ली सी होती है, बहुत ही पतली होती है, तो उसको सेट होने में काफी ज्यादा टाइम लग जाता है। इसलिए डॉक्टर कहते हैं कि 24 घंटे के बाद ही आप बच्चे को नहला सकते हैं। लेकिन जब हम हॉस्पिटल में होते हैं तो डॉक्टर नहीं नहलाते हैं, वो डायरेक्ट बच्चे को हमें दे देते हैं और कहते हैं कि बच्चों को कुछ दिन के बाद आप नहला सकते हैं। जैसे माँ को भी बोलते हैं कि आप आठ दिन के बाद नहला सकते हैं या फिर पांच दिन के बाद नहला नहला सकते हैं। जैसे खुद भी पांच दिन के बाद नहा सकते हैं और बच्चे को भी पांच दिन के बाद नहला सकते हैं। तो हर किसी के हॉस्पिटल में अलग अलग बताया जाता है, तो मुझे भी यही बताया गया था। जब भी आप बच्चे को नहलाएं, एक तो जब बच्चे की जो गर्भनाल है वो ना गिरी हो तब तक बच्चे को स्पंज बाथ ही दीजिए, उसके बाद ही नहलाना स्टार्ट करें। पॉइंट, बच्चों को नहलाने से 20 मिनट पहले आप बच्चों को एक गुनगुने तेल की मसाज जरूर दीजिए। तेल में आप जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल, आप आलमंड ऑयल यानी कि बादाम का तेल और मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल, इन तीनों तेल की आप मसाज बच्चे को दे सकते हैं। आपको अगर बच्चे में दिखते हैं कि कोई रैशेज या फिर कोई दिक्कत दिखती है, कोई एलर्जी दिखती है, तब आप बच्चे को कोकोनट ऑयल गुनगुना करके अप्लाई बच्चे पे कर सकते हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल है। नहाने से अगर आप पहले बच्चे को मसाज देते हैं तो बच्चे की जो स्किन है वो शुष्क नहीं रहती है, यानी कि ड्राई नहीं रहती है और बच्चों को अच्छा एक मॉइस्चर मिलता है। उसके बाद बच्चे को नहला दीजिए और नहलाने के बाद बच्चों को मॉइस्चराइजर लगा दीजिए या फिर कोई और ऑयल जो आप लगाना चाहते आप वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक नॉर्मल सा प्रोसेस होता है नहलाने का जो आपको बच्चे को नहलाने के बाद आपको करना चाहिए। पॉइंट है कि जब आप बच्चे को नहलाएं तो एक तो खुले में मत नहलाइए, खुले में बच्चों को ठंड लगने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, तो आप बाथरूम में नहलाइए। दूसरा, आप बाथरूम का गेट बंद रखिए और बाथरूम में या तो आप ब्लोअर चला लीजिए, हीटर चला लीजिए या फिर कोई टैप ऑन कर लीजिए जिसमें गर्म पानी निकलता हो। इस तरह से आप करके जो बाथरूम है उसको हल्का सा गुनगुना कर लीजिए, हल्का सा गर्म कर लीजिए जिससे बच्चों को वहां पे ठंड ना लगे। और ज्यादा बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो गया है, यानी कि सिक्स मंथ वो कंप्लीट कर चुका है, तब आप उसको बाथ टब में भी आराम से नहला सकते हैं। लेकिन एक बात आपको जरूर ध्यान देनी है कि बाथ टब में जब आप बच्चे को नहलाएं तो एक तो गर्म पानी ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, दूसरी बात टब में बच्चे को ज्यादा टाइम स्पेंड ना करने दें, फटाफट से नहलाएं और फटाफट से उसको कपड़े पहनाएं आके। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। जब आप बच्चे बाथ टब में नहाते हैं तो थोड़ा इंजॉय करने लगते हैं, उनको मजा आने लगता है और उसी में उनको ठंड लग जाती है। बच्चों को नहलाते टाइम आपको एक पॉइंट और याद रखना है कि पानी ना तो ज्यादा गर्म हो ना तो ज्यादा ठंडा हो। आप इस तरह से चेक कर लीजिए कि पानी ज्यादा ठंडा नहीं है ना ज्यादा गर्म है, तभी आप बच्चे को नहलाएं। क्योंकि आप जब ज्यादा गर्म पानी से बच्चे को नहला देते हैं, एक तो बच्चा बहुत ज्यादा रोता है और दूसरा बच्चे की जो स्किन है बहुत ज्यादा ड्राई हो जाती है और इससे बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो एक चीज आपको ये जरूर ध्यान रखनी है, नहलाने के बाद आप मॉइस्चराइजर या ऑयल बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। पॉइंट है कि बच्चों को नहलाने से पहले आपको सारी तैयारियां कर लेनी है। पहले ही ऐसा नहीं आपको करना है कि बच्चे के आपने कपड़े उतार दिए हैं और अब आपको याद आ रहा है अरे मैं क्रीम तो लेना भूल ही गई, अरे मैं ऑयल तो लाना भूल ही गई। इस तरह से आपको नहीं करना है। सारी तैयारियां आपको प्रिपेयर और सब कुछ प्रिपेयर कर लेना है। बाथरूम से रिले-, बाथरूम से रिलेटेड जो चीजें हैं वो आपको बाथरूम में कर लेनी है। जो आपको बेड पे रखना है वो आप बेड पे रख लीजिए। जैसे बच्चे का ऑयल है, बच्चे की जो बॉडी लोशन है, जो बच्चे का जो क्रीम है, डायपर है, जो भी आप बच्चे को यूज करना चाहते हैं, बच्चे के जो कपड़े हैं, बच्चे का स्वेटर, ये सारी चीजें आप बेड पे पहले ही प्रिपेयर करके रख लीजिए कि नहलाने के बाद हमें ये ये चीजें करनी है, ये ये कपड़े पहनाने हैं। बाथरूम में जब आप जा रहे हो तो गुनगुना पानी पहले ही निकाल के रख लें। बाथरूम का जो टेम्परेचर है वो पहले ही हाई कर लें, गर्म पानी निकाल के या फिर हीटर चला के या कुछ भी ऐसा करके बाथरूम का जो टेम्परेचर है वो हाई थोड़ा सा रखें ताकि बच्चे को ठंड ना लगे। ये सारी चीजें जब आप तैयारी कर लेते हैं, सब चीजें कर लेते हैं, तभी आप बच्चे को कपड़े निकाल के बाथरूम में ले जाएं। और कपड़े निकाल के आपको पहले से नहीं ले जाना है। अगर आपका बच्चा बहुत ज्यादा छोटा है और आप अकेले ये सारा काम कर रहे हैं तब आप कपड़े निकाल के ले जा सकते हैं, लेकिन ऐसे कपड़े उतार के बेड से डायरेक्ट आपको बाथरूम में नहीं जाना है। आपको क्या करना है कि जब बच्चे के आप कपड़े निकाल दें तो टॉवल में लपेट के या फिर पतले से ब्लैंकेट में लपेट के किसी भी तरह से आप बच्चे को बाथरूम तक ले जाइए, क्योंकि जो बाथरूम और जो रूम के जो बीच का जो डिस्टेंस है उसमें भी बच्चे को ठंड लग सकती है। तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखिए। अगर आपका जैसे रूम में ही बाथरूम है तब तो बहुत ही आसान रहता है ये चीजें करना, तो जैसे अगर दूर है तब आप ये चीजें कर सकते हैं। अगला पॉइंट है कि जब आप बच्चे को नहलाने के बाद रूम में ले जाएं तो रूम का टेम्परेचर थोड़ा सा हाई होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना चाहिए, ताकि बच्चे को जब आप कपड़े पहनाएं या फिर मॉइस्चराइजर लगाएं या फिर ऑयल लगाएं तो बच्चों को ठंड ना लग पाए। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, रूम का टेम्परेचर हल्का सा हाई रखना है। और दूसरा, जब आप बाथरूम में बच्चे को नहला रहे हो उस टाइम पे गेट को बंद रखिए ताकि थोड़ी सी भी हवा बच्चे को ना लग पाए और बच्चा आपका बीमार ना पड़ पाए। इस तरह से आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि जब आपने बच्चे को नहला दिया है तो नहलाने के तुरंत बाद आपको बच्चे का जो सिर है वो सबसे पहले पहुंचना है, क्योंकि जो बच्चे के सिर है उसमें पानी भर जाता है बच्चे के बालों में और उससे बच्चों को ठंड लगने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। तो बालों का जो पानी है उसको आपको क्लीन करना है, उसके बाद ही बच्चे को आपको बाथरूम से रूम में लेकर आना है। दूसरा पॉइंट है कि जब बच्चों को आप नहला चुके हो उसके तुरंत बाद आपको बच्चे को धूप में लेकर नहीं जाना है। आप ले जा सकते हैं, 10-15 मिनट का आप गैप कर दीजिए, उसके बाद बच्चों को आप डायरेक्ट धूप में लेकर जा सकते हैं। लेकिन कुछ बातों का आपको और ध्यान रखना है कि नहलाने के बाद बच्चों को तब धूप में लेकर जाइए जब बच्चे प्रॉपर कपड़े पहने हो, स्वेटर पहने हो, कैप लगाए हो, सॉक्स पहने हो। इस तरह से आप बच्चों को धूप में ले जा सकते हैं। धूप में ले जाने से पहले आप चेक करके देख लीजिए वहां पे जाके कि हवा तो नहीं चल रही है या फिर धूप कैसी आ रही है। इस तरह से जब आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो अब बच्चे को ठंड नहलाने के बाद बिल्कुल भी नहीं लगती है। नहलाने के बाद आपको बच्चों को कपड़े पे भी ध्यान देना है कि आप कौन से कपड़े बच्चों को पहना रही हैं। अक्टूबर का टाइम चल रहा है तो बच्चों को सबसे पहले वेस्ट पहनाइए, उसके बाद बच्चों को एक कॉटन का हाई नेक पहना सकते हैं। अगर आपके पास कॉटन का हाई नेक नहीं है तब आप कॉटन की कोई टी शर्ट पहना सकते हैं। आप ये ध्यान रखिए कि डायरेक्ट वुलन बच्चे के स्किन पे टच ना हो। बच्चे की स्किन पे जब डायरेक्ट वुलन टच होता है तब भी बच्चों को प्रॉब्लम होती है, इरिटेशन होती है और उनको खुजली होने लगती है। इस तरह का प्रॉब्लम आप देख सकते हैं। तो ऐसे कॉटन के कपड़े पहनाइए, उसके बाद बच्चों को इनर पहना सकते हैं या फिर हल्का सा पतला सा स्वेटर पहना सकते हैं। अगर आपको कॉटन का हाई नेक नहीं मिलता है तो आप फर्स्ट क्राई पे जाके चेक कर सकते हैं। वहां पे मैंने कई सारे अपने बच्चे के लिए मंगाए थे उस टाइम पे, जब बच्चा मेरा सिक्स मंथ का था उस टाइम पे मैंने मंगाए थे और काफी अफोर्डेबल प्राइस में हंड्रेड रुपीज में मुझे मिल गए थे। मैंने जो कूपन लगाया था उस पे। तो आप भी चेक कर सकते हैं, वहां पे कई सारे आपको ऐसे वेराइटीज मिल जाएंगे और हर ब्रांड में आप देख लीजिए फिल्टर डाल के उससे आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे और काफी अफोर्डेबल प्राइस में भी मिल जाएंगे। तो इस तरह का आप हाई नेक बच्चे के लिए खरीद सकते हैं, क्योंकि हाई नेक से एक फायदा यह है कि जो बच्चे का गला है वो खुला नहीं रहता है और इसकी वजह से बच्चों को ठंड नहीं लग पाती है।
Newborn baby
को ठंड के मौसम में कैप और सॉक्स पहनाना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि जो कैप होता है अगर बच्चों को गर्मी लग रही है तो आप कॉटन का कैप पहना सकते हैं और जो कॉटन के सॉक्स हैं वो पहना सकते हैं। जब बच्चे को सुला रहे हैं तो आप सॉक्स को निकाल सकते हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल है। सॉक्स को निकालने के बाद ही बच्चे को सुलाइए।
अगर आप।
आपका बच्चा एक डेढ़ महीने का है और उसको सर्दी लग चुकी है तो आप कोई भी होम रेमेडी ट्राई ना करें और डायरेक्ट डॉक्टर से बच्चे को दिखाएं। इन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये सारे पॉइंट जो है वो काफी हेल्पफुल आपके लिए होने वाले हैं अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक देना बिल्कुल मत भूलिए और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए पेरेंटिंग वीडियोस के लिए। तो चलिए अब मिलते हैं एक और नई हेल्पफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।